हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हो तो बिना टाइम वेस्ट किये चलते है वीडियो की तरह मेरी नाइट स्किन के रूटीन में जो फर्स टेफ होता है वह है फेश वर्ष तो फेश वर्ष के लिए मैं यूज चैनल करती हो यह यह फेश शॉप की तराइस वैट फेश वर्ष यह बोहत ही जादा अच्छा एक पेश वर्ष है और वह बहुत अच्छे से सारी ओयल को क्लियर करती है मैं जादा प्रेफर करती हूं रात में आप लोग कही आप तंसे आ रहे है तो इसी लिए हमें ऐसा कु यूज़ करती है, सारी एक्स्ट्रा ओइल नेकल जाता है, प्लियähr को सेक्यूर कर लिया हैं, आप लोग भी प्लीज नाईट स्किं कार ये कैमफे ह bersermek है, दूडल प्रॉब्रिम क्लिकार होती है हमारी face के लिए जितना नीड है हम लोग बस उतना ही facverse use करेंगे कि अच्छे से हमारी skin में हम लोग circular motion में ऐसे कर लेंगे कि आप लोग देख सकते मैंने अच्छे से मेरी skin ko clean करें start कर दिया है है अपने neck area को भी कभी भी किजिएगा यह भी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होता है ज्यादा एक्स्ट्रा लेनी के जरूरत है जिता आपके हैंड्स पर है उतने से ही काम दो चल जाएगा मैंने अपरी तल के चलती हूँ फेस्ट की तरफ यह प्लव। ज्युआट करूपिं तो लोग डैली बसे नाइट स्किन के रूटियन फॉलो करिय हैались तो फेस पैक्स अब जिस दिन नहीं अपलाई करेंगे उस दिन फेस के स्किन के सा शाथ कर आप लोगो आधे फेसे शोरे के बाद उस स्केप जा essayे कोक। अप्ते में दो बार जब आप लोग अपनी स्कीन पे फेस पैक यूज़ करेंगे तब आप लोग मेरी ये पूरी स्कीन के रूटिन को स्टेप बाइस्टेप फॉलो कर सकते लिए फेस पेस पैक यूज़ करने वाली हूँ इसका रिव्यू में पहले भी शेयर कर चुकियों आप लोग के साथ ये बहुत ही जद अच्छा एक फेस पैक है और अगर आप लोग पर्टिकुलर ये वाला फेस पैक अपने फेस पी यूज़ कर रहे हैं तो इस फेस पैक में डिस्क्रिप्शन में प्रेंशन किया हुआ है क आप लोग वाले से आउ इस फेस पैक कर लिया है इस फेस पैक को अभसा साथ का लिया है तो अभी इसको सुखने तक वेट करना पड़ेगा तो अभी मैं इसको वॉष कर लो अच्छे से पानी से धोलिया और मेरी फेस कितनी ज्यादा क्लियर लग रहा है तो अभी मैं इसको अच्छे से डैप करके पोच लेती हूं देख चुकिए मैं ने अपनी फेस को है उसके बाद मैंने फेस पेक लगाया था तो मैं अपने फेस पेक देखने वाली हो फेस टोनर बोग मेंस से जो मुझे फालो करते हैं उन लोग को पता ही होगा कि मेरी फेवरिट टोनर कौन सी है और वेसली कामकफ का प्यूर रोज वाटर यह बहुत जादा अच्छा है गाइस यह बहुत जादा अच्छे से हमारी स्कीन पर काम करता है तो अभी मैं इसको अपने फेस पे अच्छे से अपलाई कर लोगी और अगर आप लोग कभी भी फेस पैक यूज़ करेंगे तो फेस करने के तुरंद बात आप लोग को फेस मिस्ट या फिर मॉश्टराइजर हमेशा इस्तमाल करना पड़ेगा गाइस फेस पैक को अपने फेस से दोने के बाद कभी भी उसे ऐसे ही मत छोड़ दीजीगा क्योंकि फेस वैसे भी ड्राय आउट होता है और फेस में से सारे डर् कामा का प्यूर रोज वाटर आप लोग देख सकते हैं तब लोग देख सकते मैंने मेरी फेवरिट फेस मिस्ट अपने फेस पेपलाई कर लिया है और मेरी फेस कितने अच्छे से गलो कर रही है गाइस तो अभी इसको थोड़ा टाइम इसको ड्राय होने के लिए मैं कर चुकी है और मेरी फेस बहुत ज्यादा अच्छे से गलो कर देए गाइस नेक्स टेप में मेरी फेवरिट अभी करेंट फेवरिट जो सिरम है वह है यह है लाटियल का तो यह सिरम में अपने पेस पेस्तिमाल करने वाली हूं आप लोग देख सकते हैं अल्मोस्ट मेरी फेस कित्मी ज्यादा अच्छी से गलो करना अभी सी स्टाट कर चुकी है गाइस आम जस्ट लव माय रूटीन एंड किनकर ऐसे ही फॉलो करते रहेंगे तो अप्रिस्टी क्लियर और ग्लूइक फेस किस्किन भी हो जाएगी तो अभी मैं अप्लाइक कर चाहिए और देख सकते मेरी स्किन कितनी ज्यादा गलो कर रही है आप लोग देख सकते हैं नैच्रली गलो कर रही है तो में यहां पर एक और एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग की शाथ शेयर करने वाली हूँ गाइस कि अगर आप लोग जिस स्किन में बहुत जल्दी से ग्लो बूस्ट होता है तो वह स्किन को बहुत ज्यादा ग्लोइंग और बहुत ज्यादा ब्यूटिफुल बना देती है लेकिन इस दिन आप लोग शीट मांस इस्तेवाल नहीं कर पाएंगे उस दिन में आप लोग को रिकमेंड करने वाली अपने फेस पे तो आज में मौशरा सभी अपने अलवरा जल को भी स्किप कर लिया है लेकिन आप लोग बिल्कुल भी मत कीजिएगा लेकिन शीट मांस को आप लोग वीक में वांस या ट्वाइस इस्तमाल कर से उससे ज्यादा इंपोर्टन नहीं है अगर तीन दिन अपने और जिस दिन आप लोग जिस दिन चीट मांस करने वाले के चाहिए अपने फेस पे सिट मांस को यह आप लोगों के लिए आप लोगोंके बाद इसे संधु से मसाच कर सकते हैं बहुत ज्यादा अच्छा एफिक देगा अपने इसके बलड शर्कुलेशन को बडाएं को पूरा तूट चुका है गाइस मैं बहुत तब से सैड हूँ कि मेरा टोट गया है और पर्चेस कर लोगी लेकिन मैं सोच रही हूँ मैं गौशा के जगा जेट रोलर इसमाल करके देखू उसको भी मैं पर्चेस कर सकती हूँ अभी तक मैंने सोचा नहीं है लेकिन अगर आप लोग के पास बुआशा यह जेड रोलर है तो आप लोग उसे इस्तेमाल कर सकते हैं शीट मास के उपर उससे बहुत ज्यादा अच्छा एफेक्ट आएगा अपने स्कीन के लिए तो अभी इसको 10-15 मिनिट तक आप लोग ऐसे डख सकते हैं लास्ट अपने स्केर तो इसके लिए मैं अपने लिप्स को थोड़ा सा लिप लगा दूँगी के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूं माइक लैम का यह वाला लिप वह बहुत ज्यादा अच्छा है समर्स के लिए परफेक्ट है तो मैं इससे इस्तेमाल करने वाली हूं कि कि हमारे स्कीन को अब है अपने शीट मास को ताने वाली हूं वाव आप लोग देख सकते काई इस कितने ज्यादा गुलोई लग रही है और एकदम ग्लास किन लग रही है अपने इससे क्रिस्टल क्लियर ग्लास किन लग रही है यह बहुत अच्छी से मेरे स्कीन को हाइड्रेट किया है ग्लोई लगती है हर टाइम पे तो आप लोग इसे जरूर फॉलो कर सकते हैं और जैसे कि मैंने बीच में कहा है कुछ स्टेप्स अगर आप लोग को बता दिया है जैसे कि आप लोग पेस्पैक अगर यूस नहीं करेंगे तो आप लोग डाइक टॉनर पे जाएंगे उसके का फॉलो कीजिएगा अगर आप लोग शीट मक्स नहीं इस्तिमाल करेंगे तो इसके अगेंस्ट आप लोग मॉस्टराइजर थोरा से ज्यादा लगा के आप लोग एक एलवेरा जल लगा दीजिएगा उसे भी ऐसा ही ग्लो आएगा और नेक्स्ट मॉर्निंग और भी अच्छे से आती है कि मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है तो मैंने इसलिए आप लोग को सब मेरी स्कीन केर रूटीन मेंने शेयर किया है आप लोग को पसंद आया होगा तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आइक और कमेंट करना बिल्कुल भूलेगा बहुत ज्यादा एक्साइटिंग वीडियो आने वाले हैं मेरे चैलेल पे स्टेए ट्यून काई सो अभी के लिए बाई